दिल्ली के दिल्ली में आया है करोना के उसके पिछले 24 गंटे में 24,000 आये थे उसके पिछले गंटे 24 गंटे में साड़े 19,000 आये थे तो अभी करोना के केसेज बढ़ने की गती चालू है काफी तेजी से बढ़ रहे है ज्यादा चिंता की बात ये है कि पिछले 24 गंटे में पॉजिटिविटी रेट बढ़के लगबग 30% हो गया है जबकि ये उसके पिछले 24 गंटे में केवल 24 परसेंट था 24 परसेंट से बढ़के 30% पॉजिटिविटी रेट हो गया बहुत ज्यादा तेजी से केसेज बढ़ रहे है अभी पूरे दिल्ली का अगर जाय जा लिया जाए तो जो कोरोना के लिए बेड रिजर्व हैं वो बेड काफी तेजी से खतम होते जा रहे हैं पेशेंट्स बहुत बहुत तेजी से मरीज जो है वो अस्पतालों में जा रहे हैं ICU beds की खास कर काफी कमी हो गई है, लगबग सारे दिल्ली के ICU beds मिलाके सौ से भी कम ICU beds पूरे दिल्ली में बचे है, ओक्सीजन की भी काफी कमी है, कल रात को एक प्राइवेट हॉस्पिटल ने हमें बताया कि उनके हाँ काफी ज्यादा कमी हो गई थी जिसके वज़े से त्रासद परक में भी हैं, उनसे भी मदद मांग रहे हैं, उनसे मदद मिल रही है, जो जो मदद अभी तक हमें उनसे मिली है, उसके लिए हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं, और कल मेरी शाम को डॉक्टर हर्शवर्दन से भी बात हुई थी, उनको भी मैंने बताया कि हमें हमें बेड्स की और ऑक्सीजन की बहुत ज़ादा जरूरत है आज सुबह श्री अमिच शाजी से भी मेरी बात हुई फोन के उपर उनको भी मैंने बताया कि बेड्स की बहुत ज़ादा जरूरत है और दिली में लगबक केंदर सरकार के सारे अस्पतालों के मिलाके 10,000 के करीब बेड्ड हैं अभी उसमें से 1800 बेड्ड जो हैं वो रिजर्व किये गए हैं करोना के लिए हमारी केंदर सरकार से निवेदन है कि कम से कम 10,000 में से 7,000 बेड्ड इतनी गंभी परिस्थिती पल-पल परिस्थिती खराब हो रही है तो कम से कम 10,000 में से 7,000 बेड करोना के लिए रिजर्व किये जाएं और ऑक्सिजन की तुरंथ हमको सप्लाई की जाएं अदिली सरकार की तरफ से हम 6,000 अगले 2-3 दिन के अंदर मैं उमीद करता हूं तो कि 6,000 से जादा बेड्स हम तयार कर लेंगे और जैसा मैंने बताया आइसी बेड्स की कमी है आइसी बेड्स की कमी आइसी बेड्स एज इस तो हम कितने बढ़ा पाएंगे उसकी एक सीमा है लेकिन देखने में आया है कि अधिकतर मरीजियों को हाइफ लो ऑक्सीजन की जुरूत होती है तो हम कई सारे अस्पतालों के अंदर हाइफ लो ऑक्सीजन का इंतिजाम कर रहे हैं ताकि और बेड्स का और हाइफ लो ऑक्सीजन के बेड्स लगाई जा सेके तो 6,000 के करीब हम oxygen beds अगले कुछ दिनों में यमना sports complex, commonwealth games, राधा स्वामी सत्संग वाला जो केंद्र था उसको दुबारा चालू कर रहे हैं कई स्कूलों के अंदर भी beds लगाये जा रहे हैं और उनको hospital इसके साथ attach किया जा रहा है जो करफी लगाया गया है उसका लोग काफी सहयोग कर रहे हैं मैं पूरे दिली की जनता का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूँ जिस तरह से करोना की महामारी में जनता एक साथ मिलके पूरे दिली एक साथ मिलके इसका सामना कर रहे हैं कई संथानों से भी बहुत मदद आ रही है, कई सारी NGO's के संघथ कर रही हैं,। मैं उन सब का शुक्रियादा करता हूँ, मैं केंदर सरकार का शुक्रियादा करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सब लोग मिलके इस चौतही वेव को भी जल्द पार पालेंगे।